Hey guys, this is Monika Singh and welcome back to our channel. कैसे हैं आप सभी? देखिए, आज आपके लिए SSt का Micro Lesson Plan है। अभी से पहले SSt का micro lesson plan Hindi language में अपलोड किया जा चुका है। इसी के साथ Micro Lesson Plan अच्छे से आपको एक्सप्लेन भी किया जा चुका है, फाइल में आपको कैसे लिखना है, कंपोनेंट्स का क्या यूज़ है, ठीक है। यहाँ फाइल में आपके दो पेजेस हैं, एक पेज ऐसा होगा जो आपको नज़र आ रहा है सामने और इसके साथ में आपको बराबर में दिया होगा एक सुपरविज़न के लिए, है ना, कंपोनेंट्स लिखे होंगे, वहाँ आपको, वहाँ पे आपको मार्किंग मिल रही होगी, ठीक है, कि आपकी स्किल, अ, में जो कंपोनेंट्स हैं उनको किस किस तरीके से आपने निभाया, तो उसके अकॉर्डिंग आपको वहाँ मार्किंग दी जाएगी आपके सुपरवाइज़र के द्वारा, ठीक। इसी के साथ में एक अलग पैटर्न का Micro Lesson Plan था, तो आप में से एक लर्नर के द्वारा उसमें क्वेरी थी, तो पहले वो भी अपलोड किया जा चुका है, तो आप देख लेंगे कि आपके अकॉर्डिंग कौन सा वाला पैटर्न है, ठीक है, जो हमने पहले बताया था वो या दूसरा वाला भी, ठीक। तो दोनों ही एक ही फाइल के अंदर है। माइक्रो लेसन के प्लान से, माइक्रो, Micro Lesson Plan के नाम से ही, अ, वो वीडियो है, ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप देख लेना, ठीक है, अपने अकॉर्डिंग आपका किस टाइप का पैटर्न है। अभी यहाँ पर हम जो स्किल देखने वाले हैं वो सेवन है आपकी। सेवन स्किल्स में हम देखेंगे, जहाँ पर सबसे पहले आपका प्यूपिल टीचर से स्टेटमेंट होगा, इसके बाद में सेकंड कॉलम आपका स्टूडेंट्स एक्टिविटी का होगा और तीसरा आपका नेम ऑफ कंपोनेंट यूज्ड, कौन कौन से कंपोनेंट आपने इस स्किल को करते वक्त यूज़ किए हैं। तो माइक्रो टीचिंग से आप परिचित हैं, आपने पैडागॉजी Subject के एग्ज़ाम दिए हैं, आपने पता भी है अच्छे से माइक्रो टीचिंग क्या है। तो यहाँ जो ड्यूरेशन हम ले रहे हैं माइक्रो टीचिंग एक स्किल का एक के लिए वो है सिक्स मिनट, ठीक है। तो डेट आप मेंशन करेंगे, क्लास, Subject, ड्यूरेशन और टॉपिक। फाइव टू सेवन मिनट्स आप जनरली लेते हैं, तो यहाँ हम बीच का ले लेते हैं कि सिक्स मिनट्स, ओके। कोई भी क्वेरी हो तो बीच में पूछ सकते हैं, ठीक है, कमेंट कर लीजिएगा। बाकी आपका यहाँ क्वेश्चंस हैं, तो इंट्रोडक्शन, Introduction Skill है, तो यहाँ जो आपके इंट्रोडक्टरी क्वेश्चन होते हैं, आपने अगर ढंग से लेसन प्लान को समझा हो तो जो इंट्रोडक्टरी क्वेश्चन, क्वेश्चन है वही आपके Introduction Skill बनेगी, जहाँ आप बच्चों की प्रीवियस नॉलेज पर बेस्ड क्वेश्चंस करेंगे। तो आपने यहाँ चार क्वेश्चंस किए हुए हैं, बच्चे ने इसका आंसर किया हुआ है, कंपोनेंट्स आपने बता दिए जो जो यहाँ पे यूज़ हो रहे हैं, और बाद में आपका क्या आ जाता है, स्टेटमेंट ऑफ एम आ जाता है, ठीक है। आगे हम चलते हैं तो नेक्स्ट आपका क्वेश्चनिंग स्किल है। यहाँ भी आप क्वेश्चंस कर रहे हैं एक तरीके से, जैसे डेवलपमेंट क्वेश्चन करते हैं तो वो आप कर सकते हैं। एक और बात को, ये जो सभी स्किल्स हैं ज़रूरी नहीं है एक ही टॉपिक लेकर आप बनाएं, या ज़रूरी नहीं है अलग-अलग टॉपिक से आप बनाएं, जैस-, जैसे भी जिस टॉपिक से बनाना चाहते हैं बना, बना सकते हैं, ठीक है। सारे के सारे स्किल्स एक ही टॉपिक से भी बना सकते हैं और डिफरेंट से भी बना सकते हैं, हर एक स्किल अलग टॉपिक के साथ में, ओके।
अच्छा, यहाँ पर जो आपकी क्वेश्चनिंग स्किल है ये आप डेवलपमेंट क्वेश्चन से ले सकते हैं। जैसे कि ये जो स्किल्स हैं, MicroLessonPlan है, वो बड़ी आसानी से बन जाएगा अगर आप अपने लेसन प्लान, जो मेन MicroLessonPlan है उसकी मदद से आप बनाते हैं। कोई भी लेसन प्लान उठाइए, उसमें से इंट्रोडक्शन, Introduction Skill बना दीजिए, ठीक है। कोई भी लेसन प्लान देखिए, उसमें से डेवलपमेंटरी क्वेश्चन लीजिए और वहाँ से कुछ क्वेश्चंस रख दीजिए, बच्चे उनका आंसर कर दे रहे हैं तो वो हो जाएगा, ठीक है। कंपोनेंट्स आपको थर्ड कॉलम में दिए ही हुए हैं, तो ये आपकी क्वेश्चनिंग स्किल हो जाएगी। नेक्स्ट आपका Explaining Skill, तो कोई भी टॉपिक आपने व्याख्या किया होगा, है ना, एक्सप्लेनेशन दिया होगा तो वो आपने बता दिया, ठीक है। तो आपने यहाँ सीधे सीधे एक्सप्लेनेशन देनी होती है। बच्चों की एक्टिविटी के वो ध्यान से सुन रहे हैं और कंपोनेंट आपने बता दिया। Clear statement given by pupil teacher, linking links used, language is simple and comprehensible, ठीक है। आगे चलते हैं तो Stimulus Variation Skill आता है। Stimulus Variation एक प्रकार से ये आपके पोस्ट, पोस्चर, फेस, एक्सप्रेशंस, इन सब को इंक्लूड करके चेक किया जाता है। आपके खड़े होने का तरीका, ठीक है, आपके एक्सप्लेन करने का तरीका, स्पीड, ये सब कुछ तो Stimulus Variation में आ जाता है। तो यहाँ पे भी हम एक्सप्लेनेशन देते हैं। और मुख्य काम क्या होता है इसका, मतलब मेन चीज़ है कि यहाँ कंपोनेंट्स की स्पेशलिटी है कि there has been a gesture, change in gesture by the teacher, face, posture, signs and voice, silence, pause, ups and downs, ठीक है, ये सब का ध्यान रखा जाता है। तो एक्सप्लेनेशन है, बच्चों की एक्टिविटी है और ये स्किल यहाँ कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट आपका Reinforcement Skill, तो आप कुछ भी क्वेश्चंस कर रहे हैं बच्चों से, हम रिकैपिचुलेटरी क्वेश्चन करते हैं या इवेल्युएशन क्वेश्चन करते हैं जानने के लिए बच्चा कर पा रहा है या नहीं, तो उसके साथ में हम बच्चों को जैसे क्या करेंगे, रिइंफोर्स करेंगे, अच्छा है तो वेरी गुड बोलेंगे, सही नहीं बताया आंसर तो बोलेंगे नहीं ये गलत है। इस तरीके से सभी रिइंफोर्समेंट, रिइंफोर्समेंट में आता है। तो यहाँ टीचर स्टेटमेंट, क्या आज हम ह्यूमन रिसोर्स के बारे में स्टडी करेंगे, आपने कुछ पहले पढ़ा दिया उसी में से आपने कुछ क्वेश्चंस पूछ लिए, ठीक है, बच्चे आंसर कर रहे हैं और कंपोनेंट आपको थर्ड कॉलम में नजर ही आ रहे हैं, ठीक है, ये हो गया। नेक्स्ट आपका है इलस्ट्रेशन स्किल। यहाँ पे आप एक तरीके से अच्छे उदाहरणों के द्वारा, अच्छे एग्जाम्पल्स के द्वारा बच्चे को एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है, ये भी एक तरीके से एक्सप्लेनेशन में ही आ जाता है। तो आपने कुछ क्वेश्चंस कर लिए हैं तो क्वेश्चंस भी कर सकते हैं ना, ठीक है, दोनों चीज़ें आप यहाँ कईयों में देखेंगे कि एक्सप्लेनेशन भी दी हुई है और कुछ में देखेंगे कि आप क्वेश्चंस भी किए हुए हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका है ब्लैक बोर्ड स्किल। तो ब्लैक बोर्ड में आपने कुछ क्वेश्चंस किए हैं, एक्सप्लेनेशन की है, तो वो सब जो भी आपने समरी ब्लैक बोर्ड पर शो करी है वो आप दिखा देते हैं। तो हमने यहाँ पर आपके दो क्वेश्चंस किए बच्चों से और कुछ स्टेटमेंट दे दिया उस टॉपिक के बारे में, और साथ ही साथ आपका ये ब्लैक बोर्ड स्किल में ये प्रेजेंटेशन शो कर दी, मतलब जो ब्लैक बोर्ड पे आपने शो किया था वो यहाँ प्रेजेंट कर दिया, ठीक है। तो ये आपका lesson plan, micro lesson plan SST का कंप्लीट हो गया। हिंदी में पहले से अवेलेबल है तो ये इंग्लिश में आपके लिए प्रोवाइड कराया गया है। कोई भी क्वेरी है तो पूछ लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thanks for watching.